सभी सनातन धर्म प्रेमी बंधुओं के लिए सादर नमस्कार और सोमवती अमावस्या की शुभकामनाएं। आज हम सोमवती अमावस्या के व्रत की विधि, पूजन और कथा कहते हैं। प्रिय मित्रों, द्वापर युग में यह सोमवती अमावस्या अति दुर्लभ थी, लेकिन संयोग से कलयुग में प्रतिवर्ष दो या तीन बार सोमवती अमावस्या पड़ती है। यह हमारे लिए बहुत सौभाग्य की बात है। सोमवती अमावस्या के दिन सौभाग्यशाली स्त्रियां अपने सौभाग्य की कामना और सौभाग्य की वृद्धि के लिए इस व्रत को करती हैं। इस व्रत का करने का विधान यह है कि प्रातःकाल में शुद्ध जल से स्नान करके और पीपल के वृक्ष के पास जाना चाहिए। पीपल के वृक्ष में जो जड़ है उसमें भगवान विष्णु का वास, तने में भगवान शिव का वास और ऊर्ध्व भाग में ब्रह्मा का वास माना गया है। पीपल के वृक्ष के पास पहुंच करके विधिवत तरीके से पूजन करना चाहिए। पूजन में जल, अक्षत, पुष्प, नैवेद्य, दीपक और धूप दिखाना चाहिए। इसके अलावा सुहाग की सामग्री भी प्रदान करना चाहिए, चढ़ाना चाहिए। सौभाग्य की सामग्री के अलावा भगवान की आरती भी करना चाहिए। इसके उपरांत में 108 परिक्रमाएं करना चाहिए। पीपल की वृक्ष की परिक्रमा करते समय कोई विशेष वस्तु, जैसे कि जो सुहागन स्त्रियां हैं या नई बहुएं हैं, वो 108 चुड़ियों से या 108 कुमकुम की डिबिया से या फिर ड्राई फ्रूट से, किसी प्रकार से शुभ वस्तुओं से 108 परिक्रमाएं करना चाहिए। इन परिक्रमाओं करने के बाद में जिस वस्तु से परिक्रमा करी है वह अपनी सास को प्रदान करना चाहिए या जेठानी को प्रदान करना चाहिए अथवा किसी ब्राह्मणी को प्रदान करना चाहिए। इसके बाद में श्रद्धापूर्वक कथा का श्रवण करना चाहिए। सोमवती अमावस्या कथा इस प्रकार है कि एक नगर में एक ब्राह्मण और एक ब्राह्मणी रहते थे। उनके केवल एक कन्या थी, लेकिन संयोग से उस कन्या का विवाह का जो योग था वह ठीक नहीं था। इसलिए इस बात को लेकर के ब्राह्मण और ब्राह्मणी बहुत चिंता करते थे। एक बार ब्राह्मण के घर पे एक साधु आए। साधु को उन्होंने अपनी समस्या बताई तो साधु ने एक ध्यान करके उपाय बताया। उन्होंने बताया कि यहाँ से काफ़ी दूर एक सोमा नाम की धोबिन रहती है, वह पति पारायण है। वह यदि अपने मांग का सिंदूर इस बिटिया के मांग में भर दे तो इस बिटिया का सुहाग अक्षय रह सकता है। यह सुनकर के ब्राह्मण और ब्राह्मणी ने सोचा कि क्या उपाय करना चाहिए। तब जो है ब्राह्मणी ने अपनी कन्या से कहा कि तू उस धोबन के घर जा कर के उसकी सेवा कर। यह आज्ञा पा करके कन्या ने प्रतिदिन चुपचाप जाती सुबह के समय और प्रातः काल में ही उस धोबन के घर जा कर के उसका सारा काम निपटा के आ जाती थी। धोबन यह समझती थी कि यह जो है उसकी बहू काम कर रही है और बहू यह समझती थी उसकी सासू माँ बहुत जल्दी उठ करके प्रातः काल में ही सब काम निपटा लेती हैं। एक बार धोबन, सोमा धोबन और उसकी बहू के बीच में चर्चा हुई कि ये काम कौन निपटाता है, तो उन्होंने आपस में एक दूसरे के बारे में बताया कि आप ये काम निपटाती हो। तो दोनों ने आपस में कहा कि हम ये काम नहीं कर रहे हैं, अपितु तो कोई काम तीसरा जाके निपटा रहा है। तो ये सुन करके उन्हें बड़ा आश्चर्य लगा। इसके बाद उन्होंने निगरानी शुरू कर दी कि हमारे घर पे आकर के चुपचाप कौन कौन काम कर जाता है। एक दिन उन्होंने उन्होंने देखा कि एक कन्या अपने मुंह पे दुपट्टा बांधे हुए थी और चुपचाप उनके घर का काम निपटा रही थी। तो धोबिन ने तत्काल उस कन्या के पैर पकड़ लिए और पूछा कि बेटी आप कौन हो और यहाँ पर हमारे इस तरह से सेवा क्यों कर रही हो? तो कन्या ने उस साधु की बताई हुई बात पूरी की पूरी उनको बता दी और बताया कि मेरा सौभाग्य तभी रह सकता है जब अपनी मांग का आप सिंदूर मुझे दे दें। तो धोबिन पति पारायण थी, उसने देखा कि यह एक पुण्य कार्य है तो उसने तत्काल हामी भर दी। इसके बाद में ब्राह्मण कन्या अपने घर चली गई और ब्राह्मण ने उस कन्या के विवाह की तैयारी कर ली। विवाह के समय सोमा धोबिन को पता लगा तो वो स्वयं चली आई और उसने आकर के कन्या की मांग में अपने मांग का सिंदूर भर दिया। जैसे ही सिंदूर भरा तो उस कन्या का सौभाग्य खिल उठा, उसका सौभाग्य में वृद्धि हो गई। लेकिन इसके साथ साथ में ही यह भी हुआ कि सोमा धोबिन के जो पति पहले से बीमार चल रहा था उसने प्राण त्याग दिए। संयोग से सो, सोमा धोबिन की जो तपस्या थी उससे उसको ज्ञान हो गया कि उसका पति नहीं रहा है। तो वह रास्ते में लौटते में बड़ी विचार करती हुई चली कि क्या करना चाहिए। संयोग से उस दिन सोमवती अमावस्या थी और रास्ते में चलते हुए उसे एक पीपल का पेड़ दिखा। वह तत्काल उस पीपल के वृक्ष के पास रुक गई और पीपल के वृक्ष की मानसिक रूप से विधिवत पूजा की और साथ साथ में साथ में जो पदार्थ थे जो कि उसको ब्राह्मणी की कन्या के विवाह में मिले थे, उनमें जो प्रसाद था या उनमें जो मिठाई के टुकड़े थे उससे उसने 108 परिक्रमाएं पीपल देव की पूरी कर ली। जैसे ही उसने पीपल देव की परिक्रमाएं पूरी की उस समय वह निराहार भी थी, तो इससे भगवान प्रसन्न हो गए और भगवान प्रसन्न होने से उसका जो पति घर पे मृत अवस्था में पड़ा हुआ था वह जीवित हो गया, उसके शरीर में हलचल हो गई और संयोग से दैवयोग से उसे यह उसके सतीव्रत जो धर्म था उसे पता भी लग गया कि उसका पति स्वस्थ हो गया है। इस प्रकार से सोमवती माता के कारण से या सोमवती अमावस्या के पूजन के कारण से दोनों को, यानी कि उधर ब्राह्मण कन्या को और इधर सोमा को अपने अपने सौभाग्य की प्राप्ति हुई। जय भोलेनाथ, ओम नमः शिवाय।